Reasoning से एक और उपयोगी क्लास आप लोगों के लिए। टॉपिक है missingnumber. सबसे पहला सवाल देखिए, चार पाँच तीन दो ज़ीरो, सात तीन चार चार इक्कीस, छः चार चार पाँच बाईस, नौ छः पाँच पाँच, यहाँ क्वेश्चन वाचक के स्थान पे क्या आएगा आपके हिसाब से? प्रत्येक क्वेश्चन का आप लोगों को हल दूंगा, ध्यान से आप लोग कवर करिएगा, ठीक है भैया। वीडियो को आप लोग बीच में रोकिए, रोक कर आप लोग इसका हल ढूंढिए, हल करिए, दिमाग लगाइए, उसके बाद में वीडियो को पुनः प्ले कीजिए और देखिए आपका उत्तर ठीक था कि नहीं था। इसने किया क्या है, पहले वाले का चौथे वाले के साथ गुना किया है, चार दो ना आठ, यानी गुना किया फिर माइनस किया है इन बीच वालों के योग को, यानी कि पाँच प्लस तीन। अब देखना आप बराबर जीरो लाया है, चार दूना कितना हुआ आठ, माइनस पाँच तीन कितना हुआ आठ, आठ में से आठ जाएंगे तो कितना बचेगा जीरो, बिल्कुल ठीक है। ऐसे ही सात चौक अट्ठाईस, इन दो मतलब इन दोनों का गुना किया, सात का और चार का अट्ठाईस, इन दोनों को बीच में से घटा दिया, यानी माइनस चार और तीन सात, कितना लाया है इक्कीस लाया, बिल्कुल ठीक है। गुना करिए छः पंजे कितने हुए तीस, माइनस इन दोनों का योग चार और चार आठ, कितना बच रहा बाईस, बिल्कुल ठीक है। ऐसे करिए पहले वाले की चौथे वाले के साथ गुना, नौ पंजे कितना हुआ पैंतालीस, पैंतालीस में से छः और पाँच ग्यारह आप लोग जोड़ के घटा देंगे तो आपका आंसर दोस्त चौंतीस इस सवाल का बिल्कुल राइट बैठेगा। कितना आंसर था दोस्त इसका आंसर चौंतीस था, ठीक है। ध्यान से देखना, विदाउट ऑप्शन हल करा रहा हूँ आप लोगों को ताकि आप लोग सीखें। अगला सवाल ये है, छप्पन पैंसठ अठहत्तर बारह प्रश्नवाचक के स्थान पे बताइए, तीस चवालीस चौदह अड़तालीस। क्या आप लोगों के हिसाब से इसका जो आंसर है वो दोस्त वो हो सकता है, ज़रा बताएंगे, ज़रा बताएंगे आप लोग। देखिए बहुत बढ़िया सवाल है ये, ऐसी बात नहीं है कि अच्छा नहीं है। चवालीस प्लस बारह इन दोनों को जोड़ के ऊपर लिख दिया छप्पन, बिल्कुल ठीक है। और तीस और अठहत्तर, तीस और अड़तालीस इन दोनों को जोड़ के अठहत्तर लिख दिया, ठीक है ना। तो यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या रखा जाए जो इन दोनों संख्याओं का योग पैंसठ के बराबर हो। आप कहेंगे पैंसठ में से घटाई जो दो, पैंसठ में से आप चौदह घटाएंगे तो ये एक और यहाँ आ जाएगा इक्यावन, तो यहाँ इक्यावन होना चाहिए, इक्यावन और चौदह तभी यहाँ पैंसठ हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर है फिफ्टी वन। इस हिसाब से भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला सवाल कवर करते हैं, सवाल नंबर तीन है, चार आठ बीस नौ तीन पंद्रह छः छः, यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे इस सवाल में आना क्या है, विदाउट ऑप्शन है ये।
विदाउट ऑप्शन है, जरा बताइए कि क्या हो सकता है। तो देखिए अच्छा सवाल है, इसने किया क्या है, इस बीच वाले के साथ में दो की गुना की है और पहले वाले को प्लस कर दिया है। आठ दूना कितना हो गया सोलह, सोलह में प्लस चार करेंगे तो बीस हो जाएगा। इस वाले के साथ में दो की गुना की, तीन दूना कितना हो गया छः, और छः के साथ में इसको प्ले मतलब प्लस कर दिया पहले वाले को, नौ और छः पंद्रह हो गया। इसके साथ दो की गुना कीजिए, छः दूना कितना हो गया बारह, इस वाले को प्लस कीजिए, बारह और छः कितने हो जाएंगे अठारह। तो इस सवाल का राइट आंसर आपका अठारह है। वीडियो को रोक ला मतलब रोक लिया करिए और फिर आप लोग हल कर सकते हैं। अगला सवाल तेरह चौवन प्रश्नवाचक में आप लोग बताएंगे सात सत्ताईस पैंतालीस एक सौ चवालीस बत्तीस अड़सठ। यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आ सकता है, क्या इसका सॉल्यूशन हो सकता है, ढूंढिए भी क्या हो सकता है, बताओ। देखिए इसमें किया क्या गया है, इसके साथ दो की गुना की है, सात दूना कितना हो गया चौदह है, और इसको प्लस कर दिया पहले वाले को। इसके साथ दो की गुना पैंतालीस दूनी कितना हुआ नब्बे, नब्बे में चौवन को जोड़ देंगे एक सौ चवालीस आ जाएगा। इसके साथ में दो की गुना करो, बत्तीस दूना कितना हो जाएगा चौंसठ। ऊपर क्या जोड़ें कि जो अड़सठ हो जाए, आप कहेंगे बस चार ही तो जोड़ दो, है ना। अगर मैं यहाँ चार रखूँ, इसके साथ इसकी गुना करूँ, बत्तीस दूना चौंसठ, चौंसठ से लाना अड़सठ है तो कितना जोड़ना पड़ेगा, मात्र चार जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अगले सवाल पे आ जाइए, नौ छः पंद्रह बारह आठ बीस, बहुत सिंपल क्वेश्चन मिला। छः नौ पंद्रह आठ बारह बीस चार छः प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या आएगा, ये क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए नौ और छः कितने हो जाएंगे पंद्रह, आठ और बारह कितने हो जाएंगे बीस, ऐसे ही छः और चार कितने हो जाएंगे दस। तो इसका राइट आंसर दोस्त दस है। शायद इससे ज़्यादा सिंपल कोई क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिले। अगला सवाल करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है बहत्तर चौबीस छः, ठीक है ना, छियानवे सोलह बारह और एक सौ आठ, यहाँ प्रश्नवाचक स्थान पे बताइए, यहाँ पे है अठारह, कि क्या आ सकता है, क्या आ सकता है जरा बताओ। देखो बीच वाली संख्या का आधा कर दिया, है ना, और इस वाले के साथ तीसरी वाले के साथ गुना कर दिया, बारह छिंग कितना हो गया बहत्तर, इसका आधा करेंगे तो ये हो जाएगा आठ, इसके साथ गुना करेंगे बारह अट्ठे छियानवे, तो यहाँ कितना आना चाहिए, उसका आधा होना हो जाए, अठारह के साथ गुना हो जाए ताकि एक सौ आठ आ जाए। आप क्या रखेंगे यहाँ पे, है ना, आप कहेंगे कितने, अठारह छिक्कू एक सौ आठ होता है, अठारह छिक्कू एक सौ आठ यानी कि छः आना चाहिए, लेकिन बीच में छः का दोगुना यहाँ पे बारह भरा जाएगा, क्योंकि बारह का आधा करोगे छः और इसके साथ गुना करोगे तभी तो एक सौ आठ आएगा। अगला सवाल देखो, यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पे फाइंड करना तेरह उनचास नौ सत्रह उनहत्तर तेरह ग्यारह उनसठ, आखिर आएगा क्या। देखिए इसने किया क्या है, इसके साथ दो की गुना नौ दूना कितना हो गया अठारह, और इसके साथ तीन की गुना सत्रह थी कितना हो गया इक्यावन, दोनों को जोड़ के उनहत्तर लाया। इसके साथ गुना किया है दो की, दो की गुना किया ये छब्बीस आया, इसके साथ गुना किया है तीन की, ये आ गया तैंतीस, और इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पे उनसठ आ जाएगा। इसके साथ गुना करनी है तीन की, उनचास लाना है, है ना, उनचास लाना है तो तैंतीस आपके पास में ऑलरेडी हो चुका है। कितना लाना है यहाँ से, यहाँ से लाना है सोलह, तो कितने की गुना करें, कितने की गुना करें ताकि तैंतीस में आप कहेंगे सर सोलह लाना है, तो आप दो की गुना कर रहे हैं यहाँ पे, तो दो की गुना करने के लिए आपको यहाँ पे क्या रखना पड़ेगा, आपको आठ रखना पड़ेगा। अगर आठ के साथ आप दो की गुना कर दोगे कितना हो जाएगा सोलह, बिल्कुल ठीक है। और सोलह और तैंतीस जब जुड़ जाएंगे तो उनचास हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा ये इस प्रकार से। तो यहाँ आठ आपका इस सवाल का राइट आंसर है दोस्त, ठीक है ना, आठ इस सवाल का बिल्कुल बेहतरीन उत्तर हो जाएगा दोस्त, याद रखना, ठीक है ना। आठ दूना सोलह, जैसे कि नौ दूनी अठारह हुआ, सत्रह ती इक्यावन, तो तेरह ती तेरह सॉरी तेरह ती उनतालीस होता है दोस्त, याद रखना उनतालीस। तो अब उनतालीस है तो यहाँ कितना रखें, फिर पाँच रखना पड़ेगा, पाँच दूना कितना हो जाएगा दस, उनतालीस और दस कितने हो जाएंगे उनचास, है ना। समय रहते हमने प्राप्त कर लिया, तेरह ती उनतालीस होते हैं और हमें उनचास लाने के लिए मात्र दस की ज़रूरत है। और यहाँ कितनी संख्या रखें जिसका दो गुना आए, है ना, और जिसका दो गुना दस हो और दस उनतालीस में जुड़ जाए ताकि उनचास हो जाए। अगला सवाल देखिए, बारह सैंतालीस इक्कीस दस बावन चार चौंसठ, यहाँ प्रश्नवाचक पे और यहाँ चौबीस, यहाँ आखिर आ क्या सकता है।
देखिए बहुत सिंपल सवाल है, यहाँ इसका तीन गुना लिखा हुआ है, यहाँ इसका तीन गुना लिखा हुआ है, याद रखना यहाँ इसका दो गुना लिखा हुआ है, यहाँ इसका दो गुना लिखा हुआ है, तो जाहिर सी बात है, है ना। अब ऑप्शन के हिसाब से अगर आप लोग इसे देखेंगे तो आप कैसे करेंगे, तो देखिए पहले अब यहाँ कौन सी संख्या रखी जाए ताकि ये क्वेश्चन आसानी के साथ सॉल्व हो जाए।